Welcome to LK channel. आज हमें क्रैनबेरी चटनी पिकल सरका कैसा करना देखेंगे। Cranberries लेके अच्छा पानी में धो के दो दिन सुखवाए। अभी एक भगोने में चार चम्मच मेथी डाल के फ्राई कर रहे, ड्राई फ्राई, ऑयल नहीं डाले। लो फ्लेम में रख के फ्राई करना। फ्लेम ज़्यादा रखे तो जल जाता, अंदर आ, कच्चा रहता, वो अच्छा टेस्ट नहीं आता। अभी इसमें दो चम्मच राई या मस्टर्ड सीड्स डाल के और चिट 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 साउंड आए तक फ्राई करके निकाल के एक पेपर प्लेट में डाल के ज़रा ठंड होने के लिए रखे। अभी एक दो चम्मच ऑयल डाल के Cranberries को ज़रा तल लेंगे। अभी तलने के बाद ऐसा पेस्ट सरका हो जाता। ये तलने के लिए दस या बारह मिनट टाइम लगा। अब इसको ज़रा ग्राइंड करके एक प्लेट में ऐसा डाल लेना। डाल लेके अभी वो मेथी और राई डाल लेना, वो भी फ्राई करके और सेम प्लेट में डाल लेना। अभी इसको तीन चम्मच चिल्ली पाउडर और चिल्ली पाउडर डाले। ये इसको क्या बोलते हैं, काश्मीरी चिल्ली पाउडर। इस ये बहुत स्पाइसी नहीं रहता, कम ही स्पाइसी रहता, उसलिए तीन तीन चम्मच चिल्ली पाउडर डाले। अभी एक चम्मच सॉल्ट डाले और थोड़ा सॉल्ट बाद में डालेंगे। अभी भगोने में आ, का करीब चार चम्मच ऑयल डाल के उसमें बघारा डालेंगे। बघारा में दाल कोई डालने का ज़रूरत नहीं है।
बग-, बघारा में काली दो चम्मच राई यानी मस्टर्ड, मस्टर्ड सीड्स डाल के इसके साथ एक चार, आ, चिली मिर्ची वो काट के वो डाल लेंगे और थोड़ा हिंज भी डालेंगे। ये अच्छा तलने के बाद लेके ये गरम गरम ऑयल और ये पूरा बघारा वो चिल्ली पाउडर पे डालना। चिल्ली पाउडर ये गरम गरम ऑयल से ऑयल में फ्राई होता, वो बहुत अच्छा टेस्ट आता। उसके अलावा हल्दी भी थोड़ा कम गरम ऑयल में मिल गए तो बहुत अच्छा टेस्ट आता। और ये मेथी पाउडर, हल्दी, चिल्ली पाउडर और क्रैनबेरी पेस्ट पूरा मिला के अच्छा मिलाया तो अपना क्रैनबेरी अचार सरका chutney तैयार हो जाता। इसमें और एक चमचा सॉल्ट डालना, क्योंकि क्रैनबेरी बहुत खट्टा रहता। इसमें इमली या लेमन जूस डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखो, अब अचार सरका क्रैनबेरी chutney अच्छा बन गया। अभी गरम गरम राइस में ये chutney डाल लेके एक चम्मच, आ, आ, घी डाल लेके मस्त खा लो, मस्त रहता, मस्त रहता। ट्राई करो, एंजॉय करो फैमिली के साथ।